Hello friends, how are you. आज हम बनाने वाले हैं poha. दोस्तों, poha बनाना बहुत ही इजी होता है और poha खाने में भी बहुत यमी लगता है। बिल्कुल बाज़ार जैसा खट्टा मीठा poha हम बनाने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब करना इज़ मस्ट। तो poha बनाने के लिए हमने एक बाउल में तीन कप पोहे लिए हैं। ये देखिए, आप तीन कप पोहे ले लीजिए। उसके बाद मैंने इसमें डाला है एक गिलास पानी। आप इनको अच्छे से वॉश कर लीजिए और पानी डालना से आपके पोहे बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाएंगे। दोस्तों, पानी डालने के बाद आप उनको थोड़ा सा हिला लीजिए। उसके बाद इमीडिएट आप पानी स्ट्रेन कर लीजिए। ज़्यादा देर आपको बिल्कुल पानी में नहीं रखना है। ये देखिए, स्ट्रेन करने के बाद, पानी निकालने के बाद पोहे कितने अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है जीरा, राई और सौंफ, हाफ टी स्पून लिया है। उसके बाद मैंने लिए हैं फ्रोज़न मटर। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है पीनट्स, करी लीव्स, नींबू, हरा धनिया और हरी मिर्च। मैंने दो हरी मिर्च ली है। दोस्तों, उसके बाद मैंने यहाँ पर ली है शुगर, दो टीस्पून, स्मॉल टीस्पून। ये देखिए, जो पोहे हमने स्ट्रेन किए थे वो कितने सॉफ्ट हो गए हैं। दोस्तों, हमारे पोहे बिल्कुल मार्केट जैसे बनेंगे। उसके बाद मैंने पैन को गैस पर रखा है और उसमें मैंने डाला है ऑयल। ऑयल को आप बहुत अच्छा गर्म होने दीजिए। उसके बाद उसमें आप ऐड कीजिए राई और फिर आप उसमें ऐड कीजिए जीरा, सौंफ। उसके बाद मैंने इसमें डाले हैं पीनट्स। ये देखिए, आप पीनट्स डाल दीजिए। आप अच्छे से इनको मिक्स कर लीजिए। आप मूंगफली के दाने को अच्छा रेड होने दीजिए। उसके बाद आप इसमें ऐड कीजिए ग्रीन चिली, करी लीव्स। ये देखिए, इस तरीके से आप उनको बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किए हैं फ्रोज़न मटर। ये देखिए, फ्रोज़न मटर बहुत अच्छे से सीज जाते हैं जल्दी पोहे में। ये देखिए, इस तरीके से मिक्स कर लीजिए अच्छे से। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है हल्दी पाउडर, सॉल्ट, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल सकते हैं इसमें, नमक। उसके बाद मैंने इसमें शुगर ऐड करी है। ये देखिए, शुगर डालने के बाद आप अच्छे से मिक्स कीजिए। उसमें मैंने ऐड किया है नींबू, हाफ लेमन मैंने इसमें डाला है। उसके बाद आप बहुत अच्छे से इनको मिक्स कर लीजिए। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है, बिल्कुल वन फोर्थ कप, बहुत थोड़ा सा पानी। आप पानी को अच्छे से बॉईल कर लीजिए, अच्छा सा उबल जाए पानी। उसके बाद आप इसमें poha ऐड कीजिए। ये देखिए, इस तरीके से आप सारा poha इसमें मिला लीजिए।
और बहुत धीरे केयरफुली आपको इसे हिलाना है जिससे पोहे हमारे टूटे नहीं। ये देखिए इस तरीके से मैंने बहुत अच्छे से पोहों को मिक्स कर लिया है। दोस्तों अभी ये बहुत लाइट कलर के हैं, हल्दी इसका सारा कलर छोड़ देगी। ये देखिए सारे पोहे, सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं। उसके बाद मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है। ये देखिए कितने सॉफ्ट पोहे बने हैं हमारे, बिल्कुल मार्केट जैसे। उसके बाद मैंने फ्लेम ऑफ करके इस पर कवर किया है मैंने। उसके बाद दो मिनट के लिए आप इसे कवर करके रख सकते हैं। उसके बाद ये देखिए दो से तीन मिनट बाद जब मैंने चेक किया है हमारे पोहे कितने अच्छे कलर के हुए हैं। फ्रेंड्स आप एक सर्विंग ट्रे ले लीजिए, सर्विंग डिश, उसमें आप पोहे सर्व कीजिए। ये देखिए इस तरीके से पोहे सर्व करने के बाद मैंने उसे लेमन और ग्रीन कोरिएंडर से, हरे धनिए से उसे गार्निश किया है। दोस्तों उसके बाद आपको उसके ऊपर सेव और नमकीन डालनी है। दोस्तों ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, नमकीन से पोहे का टेस्ट बहुत ही यमी आता है। ये देखिए हमारे पोहे कितने अच्छे बिल्कुल मार्केट जैसे रेडी हुए हैं। फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करना is must. Thanks for watching. Drop a like, leave a comment.